नमस्कार दोस्तों, आशा करता हूं कि आप सब लोग बेहतर होंगे। स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से SCS ACADEMY के youtube चैनल पर। दोस्तों मेरा नाम है पंकज शर्मा और ये समय है आपकी इतिहास की क्लास का। इस क्लास में हम MPPSC प्रीलिम्स के सिलेबस पर डिस्कस कर रहे हैं और इस सिलेबस के यूनिट नंबर एक में इतिहास का सिलेबस दिया है। इसको हमने अलग-अलग मॉड्यूल में बांटा है। पहले मॉड्यूल में हमने इंपॉर्टेंट शब्दावलियां की हैं। सेकंड मॉड्यूल ये चल रहा है जिसमें प्राचीन भारत के और मध्यकालीन भारतीय इतिहास की प्रमुख विशेषताएं, उनके सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक विशेषताओं के बारे में, व्यवस्था के बारे में हम डिस्कशन कर रहे हैं। पिछले लेक्चर में हम लोगों ने दोस्तों बात की थी कि किस प्रकार से भारत पर प्राचीन भारत के समय में विदेशी शासकों का इन्वॉल्वमेंट हुआ, किस प्रकार से उन्होंने हमारे देश पर आकर शासन किया। न सिर्फ शासन किया बल्कि वो पूरी तरीके से हमारी संस्कृति में रच बस गए थे और हमारी जो सांस्कृतिक विशेषता उनको उन्होंने पूरी तरीके से अपना लिया था। आज की इस क्लास में हम उसी समय की, मतलब मौर्योत्तर काल के समय की प्रशासनिक, सामाजिक, आर्थिक विशेषताओं को देखने वाले हैं। यहां से आपको समझ में आएगा कि मौर्य शासन के समाप्ति के बाद किस प्रकार से हमारे देश में कुषाणों ने और सातवाहनों ने भारत के प्रशासन को चलाया, हमारी धार्मिक विशेषताएं क्या रही, साहित्यिक क्षेत्र में हमें क्या विकास देखने को मिला और अर्थव्यवस्था किस प्रकार से चल रही थी। ज्यादा कुछ बड़ी चीजें दोस्तों यहाँ देखने को नहीं मिलती हैं। क्यों? क्योंकि जो भी व्यवस्थाएं देखने को मिल रही थी वो मौर्यों की ही यहाँ थी। जिस प्रकार से मौर्य शासन में व्यवस्थाएं चल रही थी लगभग उसी प्रकार की व्यवस्थाएं यहाँ देखने को मिली। लेकिन अंतर यह आया था कि जहां मौर्य काल में देखते हैं कि केंद्रीकृत शासन व्यवस्था देखने को मिली, यहाँ उत्तर मौर्य काल में हम आते हैं तो यहाँ विकेंद्रीकरण की विशेषताएं देखने को मिलती हैं और एक स्थानीय व्यवस्था जो है वो हमें यहाँ दिखाई पड़ती है। सामंतवाद की उत्पत्ति हमें दिखाई पड़ती है, किस प्रकार से सामंतवाद ने भारतीय राजनीति को प्रभावित किया और आगे जाकर इन्हीं सामंतों ने भारत में अलग-अलग स्वतंत्र राज्य की स्थापना की। बहरहाल इन सब चीजों को डिस्कस करेंगे जो हमारे आज के टॉपिक का मुद्दा है, क्या मौर्योत्तर काल और मौर्योत्तर काल में क्या यहाँ की व्यवस्थाएं। इन व्यवस्थाओं को जब देखते हैं तो सबसे पहले हम बात करेंगे मौर्योत्तर काल की प्रशासनिक व्यवस्था। प्रशासनिक व्यवस्था में क्या आएगा दोस्तों? प्रशासनिक व्यवस्था में कैसा शासन का स्वरूप था, शासन को किन किन रूपों में विभाजित किया गया था, न्याय व्यवस्था क्या थी, अगर देखें प्रशासन में अधिकारी किस प्रकार के होते थे, कैसे शासन संचालित होता था, इन सब चीजों को यहाँ दिया गया है। तो मौर्योत्तर काल में भी दोस्तों हमें देखने को मिलता है कि राजा जो था वो प्रमुख होता ही था। इसके अलावा हम यहाँ एक और चीज देखते हैं कि राजा को उसके कार्यों में सहायता करने के लिए मंत्री परिषद जैसी व्यवस्था भी थी। अब राजा और मंत्री परिषद जो निर्णय करते तो निर्णयों को लागू करवाने के लिए यहाँ पर हम लोगों को अधिकारी गण भी देखने को मिलते हैं, जिसको आप कार्यपालिका के नाम से जानते हैं। और अधिकारी गण के बाद यहाँ पर हम इसकी न्याय व्यवस्था भी देखते हैं, इनकी यहाँ पर हम सेना व्यवस्था भी देखते हैं। ये सब चीजें जो थी वो इनके सैन्य व्यवस्था में और प्रशासनिक व्यवस्था में दिखाई पड़ती हैं एज यूजुअल, जैसे कि हम बात करते हैं कि मौर्य काल में था, ठीक है ना।
लेकिन यहाँ थोड़े से परिवर्तन आए हैं, हम उन परिवर्तनों को ही मुख्य रूप से रेखांकित करेंगे। जैसे मौर्य काल की शासन व्यवस्था को जब देखेंगे तो वहां पर सेंट्रलाइज सिस्टम देखने को मिलता है और इस समय हम लोगों को डिसेंट्रलाइजेशन की व्यवस्था देखने को मिलती है। क्यों? क्यों देखिए, वहां मौर्य काल में पूरे भारत पर एक शक्ति दिखाई पड़ती है, परंतु जब हम उत्तर मौर्य काल में आते हैं तो यहाँ हमें एक जगह पर शक फिर आए, फिर यहाँ पर आपको पहलव दिखे, फिर कुषाण दिखे, उसके पहले हिंदू यूनानी दिखे। और अगर हम देसी शासकों की बात कर लें तो यहाँ हमें शुंग वंश देखने को मिलता है, शुंग वंश के बाद हमें कण्व वंश, सातवाहन वंश, चेदी वंश, अलग अलग वंश देखने को मिलते हैं। यहाँ एक डिसेंट्रलाइज सिस्टम मिला दोस्तों, और राजतंत्र का जो व्यवस्था थी उसमें देवी तत्व को समाविष्ट कर दिया गया था। राजा को देवों का उत्तराधिकारी के तौर पर माना जाने लगा था और देवी तत्व समाविष्ट हो गया। पूजा पाठ इन सब चीजों का महत्व यहाँ और ज्यादा बढ़ जाता है। और खासकर हम कुषाणों के समय की बात करें दोस्तों तो कुषाणों ने इन देवीय तत्वों के अंतर्गत जो राजा मर जाते थे, जो पूर्वज होते थे राजाओं के, उनकी मूर्तियां बनाना शुरू कर दी। ना सिर्फ मूर्तियां बनाई बल्कि उनके मंदिर बनवाकर उनकी पूजा की जाने लगी थी। इस प्रकार का यहाँ पर सिस्टम हमें देखने को मिलता है। इसके अलावा इस साक्ष्य से हम लोग बोल सकते हैं कि मूर्ति पूजा कहीं ना कहीं हमें कुषाण काल से देखने को मिलती है। अच्छा, मूर्ति पूजा कुषाण काल से देखने को मिल रही है, मतलब ये स्पष्ट तौर पर। वैसे तो हमें मूर्ति पूजा के साक्ष्य हम देखें तो सिंधु घाटी सभ्यता में भी हमने देखा था कि वहां पर महिला की मूर्ति मिली है जिसको मातृ देवी का कहा गया है और मातृ देवी के तौर पर उसको पूजा करते थे। ऋग्वैदिक काल में हम जाते हैं दोस्तों तो यहाँ पर भी हमको थोड़ा बहुत सबूत इस बात के मिलते हैं। लेकिन अगर हमने मौर्य काल पर डिस्कशन किया था तो मौर्य काल में हमको क्लियरली देखने को मिला था कि मूर्ति पूजा शुरू हो गई थी। कुषाणों के समय में इसका विस्तार ज्यादा होता है। आ, जब हम देखते हैं दोस्तों तो ये ब्राह्मण युग भी हमारे यहाँ माना गया है, है ना। देखिए कैसे ब्राह्मण युग के मौर्यों के बाद हमारे देश में शुंग आए, ये ब्राह्मण थे। आ, कण्व आए, ये ब्राह्मण थे। सातवाहन आए, इनके बारे में कहा जाता है कि ये भी ब्राह्मण हो गए थे। तो ये एक ब्राह्मणों का काल हमें देखने को मिला, जिसमें भागवत धर्म जो है वो भी हमें देखने को मिला और इसको हम वैष्णव धर्म के नाम से जानते हैं, ये भी देखने को मिला। तो कहीं ना कहीं यहाँ आप बोल सकते हैं कि ब्राह्मणों का और बौद्ध भिक्षुओं को कर मुक्त भूमि दान देने की व्यवस्था देखने को मिलती है। तो अगर इतिहास में आपसे कहीं क्वेश्चन पूछा जाता है कि भारत इतिहास में ब्राह्मणों को पहली बार कर मुक्त भूमि किस शासक ने देना शुरू किया था, तो वो सातवाहन शासकों ने देना शुरू किया था दोस्तों। और अगर इस बात की जानकारी चाहिए तो यहाँ पर नानाघाट अभिलेख जो है वो मिलता है दोस्तों। ये नानाघाट अभिलेख जो है ये सातवाहन राज, रानी थी जिनका नाम था नागनिका, उनका अभिलेख था दोस्तों, जो महाराष्ट्र पुणे से हमें मिलता है। तो इससे हम लोगों को इस बात की जानकारी मिलती है कि कहीं ना कहीं ब्राह्मणों को करमुक्त भूमि दान दी जाने लगी थी। इसके अलावा जो कुषाण जो थे इन्होंने हमारे भारतीय शासन प्रणाली में छत्र प्रणाली को इन्वॉल्व कर दिया था। छत्रा मतलब प्रांतीय व्यवस्थाएं देखने को मिली, जिसलिए हमने कहा डिसेंट्रलाइज सिस्टम यहाँ पर हमें देखने को मिलता है। इसके अलावा सातवाहन साम्राज्य जो था वो अलग अलग आहार में बैठा हुआ था। आहार का मतलब होता है अलग अलग छोटे छोटे से रूपों में जो पूरा साम्राज्य था उसको बांटा गया था और हर एक स्तर पर शासन का एक प्रमुख स्थापित किया जाता था दोस्तों। इसके अलावा अगर हम बात करें इस समय के शासन व्यवस्था में तो आहार जो होता था उसके हेड कौन होते थे? अमात्य होते थे।
कुछ पदाधिकारी की हम लोगों को जानकारी मिलती कि भंडागारिक, इसको कौन किस कोषाध्यक्ष होता था, रज्जुक जो होता था वो राजस्व विभाग का प्रमुख होता था, पनीय घरक होता था जल आपूर्ति का, वर्मा तेक होता था भवन निर्माण का, सेनापति इसके अलावा सेना का प्रमुख होता था। तो ऐसे अधिकारियों को हम लोगों को सहायता देखने को मिलती है। और आहार के नीचे हम जाते हैं, आहार के नीचे हम जाते हैं तो यहाँ पर हमको व्यवस्था देखने को मिलती है गाँव की, और प्रत्येक गाँव का एक अध्यक्ष होता था जिसको ग्रामिक कहते थे। तो हम यह कह सकते हैं कि प्रशासन व्यवस्था में या शासन व्यवस्था में जो सबसे छोटी इकाई थी निचले स्तर पर वो ग्रामी हुआ करती थी। क्लियर। और यहाँ पर एक और इंपॉर्टेंट देखने को मिलता है कि दंडनायक या महादंडनायक जैसे पद जो थे वो भी इस समय शुरू हो गए थे, जो कहीं ना कहीं पूरे सैन्य सिस्टम में इंपॉर्टेंट स्थिति देखने को मिलती थी। अच्छा, हमने कहा था कि कुषाणों ने यहाँ पर आ, बोल सकते हैं कि क्षत्रा प्रणाली शुरू की, प्रांतीय व्यवस्था शुरू की, और प्रांतीय व्यवस्था शुरू कर दी तो सेंट्रल लेवल पर सिस्टम चल ही रहा है राजा का, प्रांतों में एक अलग शासन व्यवस्था स्थापित कर दी जाती थी, तो प्रांतों में और सेंट्रल लेवल पर अलग मिला, इसीलिए हमने इसको कहा डिसेंट्रलाइज सिस्टम। और दूसरी बात है कि यहाँ पर क्या द्वैत शासन जैसी व्यवस्था में देखने को मिलती है कुषाणों के समय से। जब हम न्याय व्यवस्था की बात करते हैं तो जो राजा होता था वो न्याय व्यवस्था का सर्वोच्च अधिकारी होता था। नीचे से ऊपरी स्तर पर अलग अलग विभाग पर हमें न्यायालय देखने को मिलते हैं और सर्वोच्च न्यायालय राजा का होता था जिसमें सभी निर्णय के लिए जाया जाता था। इसके अतिरिक्त दोस्तों गुप्तचर व्यवस्था भी यहाँ पर हम लोगों को सुदृढ़ देखने को मिलती है, जिस प्रकार से मौर्य काल में थी वैसी गुप्तचर व्यवस्था देखने को मिलती थी पूरी तरीके से, ये भी आप लोगों को ध्यान रखना है। सेना की जब हम बात करते हैं तो कुषाणों के समय की सेना हो या सातवाहनों की सेना हो, तो जिस प्रकार का सेना का स्वरूप हम लोगों को मौर्य काल में देखने को मिलता है वैसा ही सेना का स्वरूप चतुरंग बल सेना जो होती थी, जिसमें रथ सेना हो, हाथी सेना हो, घुड़सवारी सेना हो और पैदल सेना हो, वो इसमें शामिल होते थे। अब कुषाणों के समय से एक हमको इंपॉर्टेंट व्यवस्था देखने को मिली, जैसे कि हम देखते हैं कि आ, हम लोगों को अफगानिस्तान से एक मूर्ति मिलती है कुषाणों की, उस मूर्ति में ये घुड़सवारी कर रहे हैं और धनुष बाण चला रहे हैं। तो उसके आधार पर हम ये कह सकते हैं कि कुषाणों को घुड़सवारी भी अच्छी आती थी और ये धनुर्धारी भी अच्छे थे। तो हम लोगों को यहाँ पर धनुष बाण धारक सैनिकों की भी स्थिति मजबूती रूप से देखने को मिलती है कुषाणों के समय पे। इसके बाद हम दोस्तों देखें इनकी इकोनॉमी में इनकी मुद्राओं की, तो जब हम आर्थिक व्यवस्था की बात करते हैं तो मौर्यों की अर्थव्यवस्था को पूरी तरीके से आगे बढ़ाया। उत्तर में उस चीज को कुषाण संभालते हैं और दक्षिण में सातवाहन शासक संभालते हैं, दूसरे ध्यान रखिएगा। क्यों? क्योंकि उत्तर में अगर किसी ने बड़े क्षेत्र पर राज किया था तो वो कुषाण थे और दक्षिण में किसी ने बड़े क्षेत्र पर राज किया तो वो सातवाहन शासक थे, बराबर। तो इन्होंने उस अर्थव्यवस्था को पूरी तरीके से आगे बढ़ाने का प्रयास किया। जैसे हमने कहा था कि जो अलग-अलग माध्यमों से राज की आय हुआ करती थी, जिसमें भूमि कर इंपॉर्टेंट हुआ करता था जो एक बटे छह भाग तक लिया जाता था। इसी प्रकार से राज की आय के दूसरे साधन थे जुर्माना। जब भी किसी कैदी को दंड दिया जाता था उससे जुर्माना भी वसूल किया जाता था। तो जुर्माने से आय होती थी। इसके अलावा मेले लगाए जाते थे। मेले लगाने के अलावा जो राजकीय क्षेत्रों से कोई व्यापारी जाता था तो व्यापारी से भी कहीं ना कहीं चुंगी कर आदि लिया जाता था। तो ये सभी राज्य की आय के साधन हुआ करते थे दोस्तों। और इस स्थिति में हम अगर इकोनॉमी में और आगे जाएं तो अलग अलग प्रकार की मुद्राएं यहाँ चलती थी। जैसे सोने के सिक्के को निष्क के स्वर्ण कहते थे, चांदी का सिक्का शतमान कहलाता था और तांबे का सिक्का कांकणी कहलाता था, ये ध्यान रखेंगे। यहाँ पर एक और चीज दोस्तों कि कर्षापण का भी उल्लेख मिलता है। कर्षापण सोना, चांदी, तांबा, सीसा, ये अलग अलग धातु जो होती थी, इन सभी धातुओं को मिलाकर प्राकृतिक दृश्यों के चित्र अंकित करके जो मुद्रा बनाई जाती थी कर्षापण कहलाती थी। अगर हम भारत में सिक्कों की बात करें दोस्तों, तो अगर हम सबसे पहले सोने के सिक्कों की बात करें और सोने के सिक्कों की बात करने के साथ साथ हम लेख युक्त सोने के सिक्के की बात करें कि इन पर लेख थे, तो इस प्रकार के सिक्के हमारे यहाँ पर सबसे पहले किसने चलाए थे? हिंद यवन, यवन शासकों ने चलाए थे। लेकिन कुषाणों के समय पे सोने में की जो सिक्के होते थे उनकी शुद्धता हमें ज्यादा दिखाई पड़ती है, उसमें सोने की मात्रा ज्यादा होती थी। ठीक है, सातवाहनों ने शीशे के सिक्के चलाए थे दोस्तों। इसके अलावा चांदी, तांबा, पोटीन, इनके भी सिक्के चलाए थे। तो अगर एग्जाम में हम लोगों को यहाँ पर थोड़ा सा सोचना पड़ जाए कि किसकी इकोनॉमी बेटर थी, तो कुषाणों की इकोनॉमी थोड़ी सी बेटर दिखाई पड़ती है। बेटर दिखाई पड़ती है क्यों? क्योंकि एक तरीके से इनका सिल्क रूट पर भी अधिकार हो गया था और सिल्क रूट पर अधिकार होने से इनको चुंगी कर अच्छा मिलता था। इसी व्यवस्था में आप ये भी जा सकते हैं कि इन्होंने शुद्ध सोने के सिक्के चलाए। अगर सोने के सिक्के शुद्ध चलाए जा रहे हैं, इसका मतलब अच्छी व्यवस्था होगी। वहीं अगर हम सातवाहनों की बात करें, इन्होंने ये बहुत निम्न कोटि की धातु के सिक्के चला, जिसके आधार पर हम क्या बोल सकते हैं कि सातवाहनों की इकोनॉमी इतनी ज्यादा बेहतर स्थापित नहीं थी, वरना स्वर्ण सिक्के यहाँ पर ज्यादा हमें देखने को मिलते हैं। मतलब आप इन स्रोतों के आधार पर, सिक्कों के आधार पर उस समय के शासकों की इकोनॉमी के बारे में अनुमान लगा सकते हो। तो यहाँ कुषाणों की व्यवस्था में देखने को मिलती है कि उन्होंने सबसे शुद्ध सोने के सिक्के चलाए, जबकि सातवाहनों के सिक्के अलग अलग निम्न कोटि की धातु के दोस्तों बने होते थे। ये हम लोगों ने यहाँ बात की। इसके अलावा दोस्तों अगर इकोनॉमी में हम बात करें तो वाणिज्य व्यापार का प्रमुख स्थान था। दोनों ही प्रकार के शासकों ने वाणिज्य व्यापार के लिए काम किया है। अगर हम यह देखें तो मध्य एशिया के साथ व्यापार बढ़ा है, पाश्चात्य विश्व पश्चिम के साथ, यूरोपीय देशों के साथ व्यापार बढ़ा है। हम यूनान से व्यापार की बात कर लें, ईरान से या फारस से व्यापार की बात कर लें, सीरिया से या मिस्र से व्यापार की बात कर लें, इन सभी क्षेत्रों से हमारा जो व्यापार है दोस्तों बढ़ता है। इसलिए हम कहते हैं कि उत्तर मौर्य काल में भी व्यापार जो है वो बाह्य व्यापार भी होता था और आंतरिक व्यापार भी होता था। आंतरिक व्यापार में हमारे देश के अलग अलग राज्यों के बीच में व्यापार होता था और बाहरी व्यापार की बात करें तो दूसरे देशों के साथ व्यापार होता था। खासकर अगर हम उत्तर मौर्य काल को जानते हैं दोस्तों, तो यहाँ रोम के साथ व्यापार में बहुत ज्यादा हमें वृद्धि देखने को मिलती है। रोम के साथ व्यापार जो रहा इटली के साथ, ये बहुत ज्यादा बड़ा दिखाई पड़ता है हमें उत्तर वैदिक काल में, उसके बारे में हम देखेंगे भी। लेकिन याद रखिएगा कि जो व्यापार होता था वो जल मार्ग से भी होता था और थल मार्ग से भी होता था। अगर जल मार्ग से व्यापार होगा तो बंदरगाह बनाए गए थे, और अगर थल मार्ग से व्यापार होता था, उत्तर पश्चिमी जो खैबर दर्रा और बोलन दर्रा का क्षेत्र था, वहां से ये प्रकार के व्यापारिक मार्ग गुजरते थे, तो वहां से व्यापार होता था। लेकिन अगर हम यहाँ पर बात करें जल मार्ग से व्यापार की, तो बारबेरिकस सिंधु नदी पर बंदरगाह था, अरिकामेडु पूर्व, पूर्वी तट पर बंदरगाह था। बोरी गाजा गुजरात के भड़ोच पर बंदरगाह था। इसके अलावा हम लोगों को भृगु कच्छ और ताम्रलिप्ति बंदरगाह तो पुराने समय से देखने को मिलते ही हैं। कुषाणों ने दोस्तों रेशम मार्ग पर नियंत्रण किया था और मैंने आप लोगों को लेक्चर में बताया भी था कि चीन पर दो बार आक्रमण किया था कनिष्क ने और कहीं ना कहीं पांचाओ जो चीन का राज सेनापति था उससे कहीं ना कहीं युद्ध किया था। पहला युद्ध कनिष्क हार गया था लेकिन दूसरा युद्ध जीत लिया था। तो यहाँ पर रोम के साथ जो रेशम का व्यापार का मार्ग था उस पर इनका अधिकार हो गया था, जिससे इनकी आय वृद्धि हुई थी। इसके अलावा रोम के साथ जो व्यापार बढ़ा दोस्तों, उसमें हम रोम को मसाले भेजते थे, काली मिर्च बोलते थे। ये काली मिर्च है ना दोस्तों, ये बहुत ज्यादा फेमस थी, इसके लिए यवनी का नाम मिलता है। यवनिका किसको कहा गया? काली मिर्च को कहा गया था दोस्तों, ठीक है। मलमल, हाथी दांत की वस्तुएं, इत्र हो, चंदन हो, कछुए की खोपड़ी हो, केसर, चटामासी, हीरा, रत्न, तोता, शेर, चीता, इन सब चीजों का हम लोग, पशुओं का हम लोग पुराने समय में रोम को निर्यात करते थे। तो ये हम लोगों को बताता है कि रोम के साथ भारत का व्यापार बहुत ज्यादा बड़ा था। इसके अलावा रोम को से हम बहुत सारी चीजें बुलाते भी थे, जैसे दो हत्ते वाला कलश हो, शराब हो, सोना हो, चांदी के सिक्के हो, पुखराज हो, टिन हो, तांबा हो, सीसा हो, लाल, ये सब चीजें जो होती है ना, ये सब की सब चीजें हम लोग कहाँ से बुलवाते थे? लाल पत्थर तक के ये सब चीजें हम लोग बुलवाते थे दोस्तों रोम से। तो ये एक बहुत बड़ी विशेषता देखने को मिली कि रोम के साथ भारत का जो व्यापार है वो बड़ा है। इसके अलावा उत्तर मौर्य काल में दोस्तों उद्योग और शिल्प का भी हमें विकास होते दिखाई पड़ता है। यहाँ पर उद्योग शिल्प का जो विकास हुआ दोस्तों, तो यहाँ पर हम लोगों ने व्यापार की भी बात की है। अब उद्योग अगर होगा, शिल्प का अगर काम चलेगा, उत्पादन करके उसको बेचेंगे, बेचेंगे तो इसके लिए क्या करेंगे, तो व्यापार के लिए विनिमय में मुद्राओं का प्रयोग किया जाता था। हम लोगों ने ऋग्वैदिक काल, उत्तर वैदिक काल तक देखा था कि वस्तु विनिमय के आधार पर व्यापार करते थे, लेकिन वस्तु विनिमय पर के आधार पर जो व्यापार करते थे उस व्यवस्था में बहुत बड़ी समस्याएं थी। समस्याएं कैसी थी? समस्याएं ऐसी थी कि आपकी आवश्यकता अगर एक समान नहीं हुई तो आप एक वस्तु देकर दूसरी वस्तु नहीं ले सकते थे। तो वस्तु विनिमय प्रणाली में जो समस्या थी वो थी वस्तुओं की समानता की। कैसे कि मान लीजिए आपको कोई चीज चाहिए, ठीक है, वो मेरे पास है और मेरे पास जो चीज है वो आपको नहीं चाहिए, तो आपकी और मेरी आवश्यकताएं सेम नहीं हुई। हम दोनों एक दूसरे की वस्तु का बोल सकते हैं, एक्सचेंज कर सकते हैं। हम लोग ऐसे एक्सचेंज कर सकते हैं कि जो आपके पास है वो मुझे चाहिए हो और जो मेरे पास है वो आपको चाहिए हो, तभी लेन देन हो पाएगा। ऐसा सामान अगर आवश्यकता नहीं होती लेन देन नहीं हो पाएगा। इस कमी की वजह से मुद्रा की आवश्यकता महसूस हुई और बाद में मुद्रा की स्थिति आती है धातु मुद्रा के तौर पर। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि जो भी शिल्पी, जो भी उद्योग के अंतर्गत उत्पादन किया जाता था, उसको जब व्यापार के माध्यम से बेचा जाता था तो वस्तु विनिमय के स्थान पर यहाँ पर मुद्रा से कहीं ना कहीं उद्योग होता था। यहाँ पर वस्त्र उद्योग बहुत ज्यादा फेमस था। सूती वस्त्र हो, ऊनी वस्त्र हो, रेशमी वस्त्र हो, मलमल के वस्त्र हो, ये सारे वस्त्र बहुत ज्यादा चलते थे दोस्तों।
इसके अलावा हमारे देश में जो दक्षिण का इलाका था ये मसालों के लिए बहुत ज्यादा फेमस था, अलग-अलग प्रकार के फल यहाँ होते थे, तो इनका भी हम लोग निर्यात करते थे। ठीक है, अगर हम बात करें दोस्तों शिल्पियों की, तो शिल्पियों ने अपनी अलग-अलग रूप से संगठन किया हुआ था और अलग-अलग रूप से जो संगत किया था उनको हम बोलते थे श्रेणी। और ये श्रेणियों में हम बात करें दोस्तों तो याद रखना है कि इसका जो निगम का प्रधान होता था वो श्रेष्ठी कहलाता था, श्रेणी का प्रधान होता था उसको प्रमुख कहते थे, और पूजा का जो प्रधान होता था उसको श्रेष्ठ कहते थे। ये क्या है दोस्तों, शिल्पियों की अलग-अलग श्रेणियां थी जिसमें अलग-अलग व्यवस्थाएं मौजूद थी, जिसका अलग-अलग हम लोगों को प्रधान देखने को मिलता है। तो इस आधार पर हम कहते हैं कि पूरी की पूरी जो व्यवस्था थी उत्तर बोल सकते हैं मौर्य काल की, वो व्यवस्था एक संगठित तौर पर व्यवस्थित तरीके से मैनेज की जा रही थी। अब ये तो हम लोगों ने आर्थिक जीवन की बात की कि टैक्स सिस्टम क्या था, मुद्रा क्या थी, क्या व्यापार होता था, क्या उद्योग चलते थे। इसके बाद हम लोग देखते हैं इस समय की सामाजिक व्यवस्था। दोस्तों जब हम सामाजिक व्यवस्था की बात करते हैं तो वो मौर्य काल हो, वैदिक काल हो या आज का काल हो, किसी भी समय हम चले जाएं, वर्ण व्यवस्था पर ही हम लोगों को भारतीय समाज दिखाई पड़ता है। ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र वर्ण हम लोगों को प्रारंभ समय से देखने को मिलते हैं और बाद में इनमें इनमें एक के बाद एक के बाद एक जातिवाद देखने को मिलता है। और मेरे हिसाब से ये करंट का बहुत बड़ा मुद्दा है, क्योंकि जो राहुल गांधी हमारे देश में कांग्रेस का प्रचार कर रहे हैं जगह जगह जाके, वहां पर वो जातिगत जनगणना को बहुत ज्यादा प्रमोट करने का प्रयास कर रहे हैं। तो जो हमारे समाज में वर्ण व्यवस्था थी, उस वर्ण व्यवस्था में एक समाज एक समय के बाद कुरीति आती और ये समाज पूरा अलग अलग जातियों में विभाजित हो जाता है। तो अगर हम जातियों को एक गलत व्यवस्था के तहत देखें तो आज कहीं ना कहीं हमारे देश में इस प्रकार की व्यवस्था को प्रमोट करने का काम किया जा रहा है। मतलब हम एक समाज को पर्टिकुलर अलग अलग रूपों में देखने का काम कर रहे हैं। तो ये विभाजन कहीं ना कहीं हमारे लिए, देश के लिए बहुत हानिकारक हो सकता है, जिसके प्रमाण हमें आज भी देखने को मिल रहे हैं। तो शुरू से ही हमारा जो समाज है वो चार वर्णों में भक्त रहा है। ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र चार वर्ण होते थे। जो व्यवस्था पहले थी वही व्यवस्था में देखने को मिली कि जन्म आधारित वर्ण हुआ करते थे। लेकिन जब हम वर्ण व्यवस्था में इंपॉर्टेंट बात देखें दोस्तों, तो यहाँ मात्र प्रधान समाज हमें सातवाहन समाज देखने को मिलता है। जितने भी हमने सातवाहन समय के शासकों की बात की थी, वो शासकों ने अपने नाम के आगे अपनी माताओं का नाम लगाया था, जैसे यज्ञ श्री शातकर्णी, गौतमी पुत्र शातकर्णी, ठीक है, ये शातकर्णी नाम लगाया तो ये कहीं ना कहीं क्या हुआ, स्त्रियों को सम्मान देने का प्रयास किया। ये क्या रहा, स्त्रियों का सम्मान रहा और स्त्रियों के सम्मान के लिए कहीं ना कहीं यहाँ पर हम लोगों को पूरी व्यवस्था देखने को मिली। लेकिन यहाँ पर एक चीज ध्यान रखिएगा कि जो परिवार का प्रमुख होते थे, जो परिवार का प्रमुख था ना, वो पुरुष ही होता था, पुरुष होता था और उत्तराधिकार का जो अधिकार होता था वो भी पुरुष के पास ही होता था। हालांकि स्त्रियों को कुछ स्वतंत्रताएं मिल गई थी, जैसे उनको घर से आने जाने की स्वतंत्रता हो, राजनीति में भाग लेने का, प्रशासन में भाग लेने की स्वतंत्रता हो, शिक्षा का अधिकार हो, ऐसे कुछ अधिकार दिए गए थे, संपत्ति का अधिकार हो, ये सब स्त्री को दिए गए थे। लेकिन फिर भी हम लोग बात करते हैं कि मात्र सत्तात्मक समाज होने के बावजूद इस समय सातवाहन समाज में ना, कुषाणों में तो पुरुष सत्तात्मक देखने को मिल रहा है, ये मैं बात कर रहा हूं किसकी, सातवाहन समाज की। मुख्य जो डिसीजन लेते थे वो पुरुष ही लेते थे दोस्तों। इसके अलावा हम लोगों को एक चीज देखने को मिलती है कि इस समय हमें अलग अलग विदेशियों का आगमन देखने को मिलता है। और मैंने आप लोगों को पहले भी बताया कि जो हमारे देश में जो विदेशी आए थे पुराने समय में, प्राचीन काल में, उनकी सबसे बड़ी विशेषता यह थी कि वो हमारे देश में आकर कुछ इस प्रकार से हमारे संस्कृति में घुल मिल गए कि उनकी जो खुद की सेपरेट पहचान थी वो सेपरेट पहचान उन्होंने खो दी। आज अगर हमारे बीच में भी देखें तो कई सारे लोग ऐसे हो सकते हैं जो कुषाणों से संबंधित हो सकते हैं, शकों के संबंधित हो सकते हैं, लेकिन हम जो मूल पहचान रही वो सब खत्म हो गई। तो ऐसे जो हमारे नवीनतम धर्म समाज में प्रवृत्त हो चुके थे ऐसे लोगों को, उन्हें हम व्रात्य क्षत्रिय के नाम से भी दोस्तों यहाँ पर कहते हैं। ठीक है, इसके अलावा अगर हम सामाजिक जीवन में जाते हैं तो सभी चीजें वैसी रही जैसे कि मौर्य काल में थी कि लोग जो थे वो अपने मनोरंजन के लिए नाच गाना करते थे, सूती ऊनी वस्त्र पहनते थे, रेशमी वस्त्र पहनते थे, मलमल के वस्त्र पहनते थे, शाकाहारी मांसाहारी भोजन करते थे, मल्ल युद्ध करना हो, पशुओं की दौड़ करना हो, कुश्ती करना हो, ये सब चीजें इनका एंटरटेनमेंट का साधन हुआ करता था। तो ये सारे के सारे जो जीवन में व्यवस्थाएं वो पहले की भांति चल रही हैं। अलग जो था वो मैंने आप लोगों को डिफरेंस बता दिया है। अगर हम धार्मिक व्यवस्था की बात करें तो धार्मिक व्यवस्था में यहाँ पर हम लोगों को देखने को मिलता है कि बेसिकली जो ये सिस्टम रहा उसमें हम लोगों को विष्णु के दस अवतारों की प्रारंभिक जानकारी मत्स्य पुराण से देखने को मिलती है। और जो पुराणों का संकलन है दोस्तों वो अंतिम रूप से हमें गुप्त काल में देखने को मिलता है, लेकिन वो इस समय से शुरू हो चुका है। तो यहाँ पर हम लोग अवतारवाद की व्यवस्था देखते हैं, अलग अलग भगवानों के अलग अलग अवतारों की बात यहाँ की जाने लगी थी। इसके अलावा मूर्ति पूजा प्रारंभ हो गई थी, भले वो ब्राह्मण धर्म में हो या बौद्ध धर्म में हो। बौद्ध धर्म में मथुरा कला में पहली बुद्ध की प्रतिमा बनी और उसे पूजा जाने लगा था। इस समय बौद्ध धर्म की महायान शाखा बहुत ज्यादा प्रचलित हुई थी। क्यों? क्योंकि कनिष्क बौद्ध धर्म का महान संरक्षक था और उसने बौद्ध धर्म की महायान शाखा को दोस्तों अपनाया था। और महायान शाखा भगवान बुद्ध की भगवान के तौर पर पूजा करने की बात करती है और उनकी मूर्ति पूजा जो है वो इस समय से हम लोगों को शुरू होते दिखाई पड़ती है। तो यहाँ पर मूर्ति पूजा भी प्रारंभ हुआ, महायान शाखा का सर्वाधिक विस्तार वो बता दिया है। शैव धर्म के अंतर्गत पाशुपति संप्रदाय का बहुत ज्यादा विकास देखने को मिलता है। क्यों? क्योंकि हम लोगों ने देखा कि सातवाहन शासक भी कुछ ऐसे थे जिनकी मुद्राओं पर हमें शिव की, नंदी की, त्रिशूल की आकृति देखने को मिली है। ये इस बात को दर्शाती है कि इस समय शैव धर्म का भी पर्याप्त माहौल था और शैव धर्म का जो पर्याप्त माहौल था उसमें हम लोगों को पाशुपत संप्रदाय देखने को मिलता है, है ना। और पाशुपत संप्रदाय के जो प्रमुख थे दोस्तों वो लकुलिश थे। अगर हम शैव धर्म की बात कर लें दोस्तों तो ये कपालिक हो, कालामुख हो, लिंगायत हो और पाशुपति चार अलग अलग भागों में विभाजित होता है, है ना। अगर आप लोगों से पूछा जाए कि शैव धर्म क्या था तो भगवान शिव की भक्ति पर जो धर्म आधारित रहा वो शैव धर्म था। और शैव धर्म के कितने शाखाएं रही, एक रही कापालिक, एक रही कालामुख, एक रही लिंगायत और एक रही पाशुपत। तो मौर्योत्तर काल में पाशुपत संप्रदाय जो था उसका विकास ज्यादा देखने को मिलता है। लकुलिश इसके प्रवर्तक थे। इस काल में भागवत धर्म का भी दोस्तों पर्याप्त विकास हुआ। भागवत धर्म का पर्याप्त विकास हुआ, इस बात की सूचना हम लोगों को इस समय के अभिलेख से भी देखने को मिलता है और इस समय की व्यवस्था से भी देखने को मिलता है। क्यों? कि देखिए ब्राह्मण धर्म जो रहा उसमें हम लोग भागवत धर्म और वैष्णव धर्म को प्रमुख मानते हैं, और उत्तर वैदिक, उत्तर मौर्य काल के जो शासक रहे वो मुख्यतः ब्राह्मण शासक रहे जो भागवत धर्म को मानते थे। तो ये जो काल था ये भागवत धर्म के उत्थान का काल भी था, संस्कृत भाषा के उत्थान का काल भी था। और इस समय हम लोगों को रुद्रदामन जैसे शासक देखने को मिले जो संस्कृत के बहुत प्रिय थे और संस्कृत में उसने जूनागढ़ अभिलेख लिखवाया दोस्तों, जो विशुद्ध संस्कृत में लिखा गया, पूरी दुनिया का पहला अभिलेख था। इसके अलावा हम लोगों को भागभद्र जो शुंग शासक था, उसके समय में जो हेलियोडोरस आया था यूनानी राजदूत, ये हेलियोडोरस जो आया था उसने भी भागवत धर्म को स्वीकार किया और इसके लिए विदिशा में गरुड़ स्तंभ स्थापित करवाया था। तो जो इस बात का सबूत है कि भागवत धर्म इस समय बहुत ज्यादा बढ़ चढ़कर हमें देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो ये धार्मिक व्यवस्था यहाँ थी। इसके अलावा दोस्तों अगर हम कला संस्कृति की बात करें तो कला संस्कृति का इस समय हमको बहुत अच्छा विकास देखने को मिलता है। और कला की दृष्टि से अगर देखें तो मुख्य रूप से बौद्ध धर्म जो रहा है वो कला का आधार रहा है और रहा भी होगा, क्योंकि कनिष्क जैसा शासक हुआ है जिसने चौथी बौद्ध संगति करवाकर बौद्ध धर्म की महायान शाखा को बढ़ावा दिया और बुद्ध की मूर्तियां बनना शुरू हुई। इस समय कला की दो इंपॉर्टेंट शैलियां दिखाई पड़ती है, गांधार कला और एक मथुरा कला। मथुरा कला और गांधार कला में अगर हम दोस्तों एक इंपॉर्टेंट विभाजन देखें तो गांधार कला जो है वो हिंद यूनानी कला का भारतीय कला के साथ मिश्रण हुआ और उस मिश्रण के बाद जो कला बनी वो गांधार कला बनी। लेकिन मथुरा कला क्या थी? मथुरा कला विभिन्न भारतीय कलाओं का मिश्रण करके बनी थी। ये इसका मुख्य बोल सकते हैं अंतर है, अगर मुख्य अंतर देखें तो, ठीक है। खैर गांधार कला की बात करें तो पहली शताब्दी में जब कनिष्क का हमारे देश में शासन था उस समय ये विकसित होती दिखाई पड़ती है। उत्तर पश्चिमी भारत में ये इसका विकास होता है। इसको इंडो ग्रीक शैली कहते हैं क्योंकि ये यूनानी और भारतीय कला का मिश्रण कला था, ठीक है। अब इसका सर्वाधिक विकास किस काल में हुआ? कुषाण काल में, इंपॉर्टेंटली कनिष्क के समय हुआ है। अब इसमें दो चीजों का मिश्रण है। इसमें जो वास्तु कला है वो बौद्ध परंपरा से लिया है और निर्माण का जो ढंग है वो यूनानी है, इसलिए इसको हमने इंडो ग्रीक कहा है। अगर हम यहाँ पर दोस्तों कला एवं संस्कृति की बात करें तो दूसरी यहाँ पर हम लोगों को गांधार कला के बाद मथुरा कला देखने को मिलती है। मथुरा कला की बात करें तो ये विभिन्न देसी परंपराओं का मिश्रण से बनी है और बुद्ध की प्रथम प्रतिमा जो बनी थी वो मथुरा कला में बनी थी और इसका विकास भी कुषाणों के समय ही हम लोगों को इंपॉर्टेंटली देखने को मिलता है। मथुरा कला का भरहुत और सांची की कला के साथ साथ निकट का संबंध रहा है दोस्तों, ये ध्यान रखिएगा। क्लियर हुआ। अब यहाँ पर एक और इंपॉर्टेंट चीज है कि जब हम कला संस्कृति की बात करते हैं तो कला के जो विभिन्न विभिन्न स्वरूप हुए हुए हम लोगों ने गांधार कला और मथुरा कला के तौर पर देखा, लेकिन एक और कला विकसित हो रही है क्योंकि ये गांधार कला और मथुरा कला तो उत्तर भारत की रही जो कुषाणों के समय विकसित हुई। तो दक्षिण भारत में सातवाहनों ने क्या किया, तो सातवाहनों के समय भी कला का नया विकास हुआ था। सातवाहन शासकों के समय जो नई कला बनी थी उसे अमरावती कला के नाम से जाना जाता है और अमरावती कला आप लोगों को विशेष तौर पर दक्षिण भारत के क्षेत्रों में देखने को मिलती है, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक आदि में, जहां पर सातवाहनों का शासन था। और यहाँ जब हम जाते हैं तो इसका सबसे बड़ा हम लोगों को केंद्र देखने को मिलता है ना, नागार्जुन कोंडा और अमरावती का स्तूप। ये अमरावती कला में सातवाहनों के समय में स्थापित हुए दोस्तों प्रमुख हम लोगों को उदाहरण देखने को मिलते हैं। अब यहाँ पर अगर हम मथुरा कला का और गांधार कला का अंतर देखें तो गांधार कला नीले काले पत्थरों को तराश कर बनाने वाली व्यवस्था थी और मथुरा कला जो थी वो लाल बलुआ पत्थर से बनाई गई व्यवस्था थी।
इसको गांधार कला को संरक्षण दिया शक शासकों ने और कुषाण शासकों ने, जबकि मथुरा कला को कुषाणों ने ही संरक्षण दिया था। अगर हम यथार्थवाद की और आदर्शवाद की बात करें तो यहाँ पर जो गांधार कला थी वो यथार्थवादी रही है। यथार्थवादी का मतलब है कि जिस प्रकार से आप किसी भी इंसान की मूर्ति बना रहे हैं तो उसके एक एक हाव भाव स्पष्ट जैसे हैं वैसे के वैसे बताए जाएं। इसका सबसे बड़ा एग्जाम्पल मैं आपको बताता हूं। जैसे कि अभी रामलला की मूर्ति विराजमान हुई अयोध्या में, अगर हम रामलला की मूर्ति की बात करें तो वो यथार्थवादी कला का उदाहरण देखने को मिलती है। क्यों? क्योंकि वहां जो रामलला का प्रतिमा स्थापित की गई है, जिसकी प्राण प्रतिष्ठा हुई है भगवान राम की, वो पांच साल के बालक के तौर पर होती है दोस्तों। और अगर पांच साल के बालक की बताइए तो उस प्रतिमा में आप देखकर समझ सकते हो कि पांच साल का बालक अपने हाव भाव कैसे प्रदर्शित करता है, कैसे उसके हाव भाव होंगे, उसके नाक नक्श हो, उसकी मुस्कुराहट हो, आंखों का रूप हो, हर एक चीज उस पांच साल के बालक के भांति दिखाया गया है। इसका मतलब समझ रहे हैं, ये यथार्थवादी व्यवस्था है। और आदर्शवादी व्यवस्था में क्या होता है कि आपने देखा कि दुर्गा माता के इतने हाथ रहे होंगे और अलग-अलग हाथ में अलग-अलग चीज रही होगी, वो आपने क्या किया, आदर्शवादी बता दिया कि भगवान अगर होगा तो इस प्रकार से दिखाई पड़ेगा। तो आप जो एक सोचते हैं उस हिसाब से बनाएंगे और एक यथार्थ रूप में बताएंगे, दोनों में अंतर देखने को मिलता है। बुद्ध की प्रतिमाएं गांधार कला में हुई दोस्तों, लेकिन बुद्ध की प्रति, पहली प्रतिमा मथुरा कला में बनी थी। जैन धर्म की और ब्राह्मण धर्म की सभी प्रतिमाएं हम लोगों को मथुरा कला में देखने को मिलती है। अब अगर हम इसका साहित्यिक परिप्रेक्ष्य देखें तो साहित्य परिप्रेक्ष्य के अंतर्गत बहुत सारी स्मृतियां हो, उनका संकलन जो है दोस्तों वो कब होता है, इस मौर्योत्तर काल में ही होता है। शुंग काल में सबसे बड़ा एग्जाम्पल हम लोगों को देखने को मिलता है मनुस्मृति। इसके अलावा हम नारद स्मृति की बात करें, हम इसके अलावा हम बोल सकते हैं नारद स्मृति के बाद याज्ञवल्क्य स्मृति हो, पराशर स्मृति हो, ये अलग-अलग स्मृतियां लिखी गई। लेकिन मुख्य जो स्मृति है मनुस्मृति, जिसके बारे में पहले भी बता चुका हूं, वो शुंग काल में ही हुई थी दोस्तों। कई सारे पुराणों की रचना का काल भी यह शुरू होता है दोस्तों। कई सारे ग्रंथ लिखे गए, जिसमें से हम कुछ ग्रंथों की यहाँ बात करते हैं, जैसे गाथा सप्तशती, ये एक सातवाहन शासक थे हॉल, इन्होंने लिखी थी। कामसूत्र वात्स्यायन ने लिखी थी। महाभाष्य पतंजलि का है। सौंदर्यानंद या बुद्ध चरित अश्वघोष ने लिखा है दोस्तों। चरक संहिता चरक ने लिखा है। स्वप्नवासवदत्ता भास की है। नाट्य शास्त्र भरत मुनि का है। अब नाट्य शास्त्र बहुत इंपॉर्टेंट है, जब आप रस पढ़ते हैं दोस्तों तो भरत मुनि के नाट्य शास्त्र के आधार पर रसों की गणना जो उसको माना जाता है, ठीक है। चारुदत्ता की भास है, मिलिंद पन्हो नागसेन का है और उरुभंग का भास है। ये प्रमुख समय की रचनाएं हैं और ये भी आप लोगों को ध्यान रखना कि रचनाएं आप लोगों को रट देनी है। क्यों रट देनी है उसका कारण बताता हूं। कारण ये है कि हमने पूरे इतिहास के सिलेबस को अलग-अलग मॉडल में माना है। मॉड्यूल नंबर वन में हमने क्या कहा, मॉड्यूल वन में हमने कहा विभिन्न शब्दावलियां, भारतीय प्राचीन ज्ञान परंपरा, वेद, उपनिषद, ब्राह्मण ग्रंथ, स्मृतियां, अरण्य की आदि चीजें वहां पढ़ी। फिर मॉड्यूल नंबर टू हमारा भी चल रहा है, जिसमें हम प्राचीन भारतीय और मध्यकालीन भारतीय इतिहास की विशेषताएं, सामाजिक आर्थिक व्यवस्था देख रहे हैं। अब जो मॉड्यूल थ्री होगा उसमें भारत की कला, साहित्य, संस्कृति दिया हुआ है। तो ये मानकर चलिए कि मॉड्यूल टू जो है उसमें मॉड्यूल थ्री एक साथ ही कवर होता जा रहा है। सांस्कृतिक रूप से आपको अलग से कुछ पढ़ने की जरूरत नहीं रहेगी। जो साहित्य पढ़ना है, जो कला पढ़ना है, वो कला सब हम प्राचीन भारतीय इतिहास के इस अध्ययन में करते चले जा रहे हैं। तो आप ये समझिए कि दोनों मॉड्यूल एक साथ चल रहा है, तो आप इसको नोट करके याद करते चलिएगा, ये ध्यान रखना है ना। तो कला भी हमारी चल रही है, साहित्य का पोर्शन भी चल रहा है, सांस्कृतिक परिदृश्य भी हम देख रहे हैं, साथ साथ इतिहास की विशेषताएं भी देख रहे हैं। ठीक है दोस्तों, तो ये आज के इस लेक्चर में हमने मौर्योत्तर काल की इंपॉर्टेंट चीजों को देखा। आशा है कि आप लोगों को क्लियर हो गया होगा और आप निरंतर लेक्चर देख भी रहे होंगे। लेक्चर देखने के बाद जैसा भी आपका रिव्यू रहे दोस्तों, अपने दोस्तों से शेयर जरूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलता हूं अगले लेक्चर में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, जय श्री राम दोस्तों।